हवाले से बड़ी खबर, नीतीश ने सरकार में बड़ा पद मांगा है। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है। एक तरफ नीतीश कुमार ने यह कहा कि लोगों का समर्थन मोदी जी के साथ है, मैं nda का हिस्सा हूं। दूसरी तरफ बड़ी खबर आ रही है कि बड़ा पद की मांग की गई है। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर इस वक्त आ रही है, नीतीश ने सरकार में बड़ा पद मांगा है। nda की बैठक खत्म होने के बाद ये बड़ी खबर सूत्रों के हवाले से आ रही है। खबर ये है कि परिवहन मंत्रालय जैसा कोई बड़ा पद डिमांड की गई है नीतीश कुमार की ओर से। नीतीश ने सरकार में बड़ा पद मांगा है, सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है। यानी कि वही बात जिसकी उम्मीद थी, जिसके कयास लगाए जा रहे थे कि अब इन घटक दलों की ओर से मन माने मंत्रालय, मन माना पद मांगा जाएगा, ये दबाव बनाया जाएगा क्योंकि बीजेपी को इन घटक दलों की जरूरत है। सरकार बनाने के लिए इन घटक दलों की जरूरत है। बीजेपी अकेले बहुमत में नहीं है, nda बहुमत में है। ऐसे में nda के तमाम घटक दल अब अपने अपने हिसाब से पद की डिमांड करेंगे। नीतीश कुमार ने अपनी बात रख दी है, उन्हें बड़ा पद चाहिए। इससे पहले खबर आई थी कि नीतीश कुमार और साथ ही टीडीपी दोनों की ओर से लोकसभा में स्पीकर की डिमांड की गई थी, लेकिन अब खबर आ रही है कि बहुत बड़ा पद, बहुत बड़ा पद मांगा गया है नीतीश कुमार की ओर से सरकार में बने रहने के लिए, nda का समर्थन करने के लिए। तो सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आ रही है कि सरकार में बहुत बड़े पद की डिमांड की गई है नीतीश कुमार की ओर से। ये खबर सूत्रों के हवाले से है। वो कौन सा पद है, कौन सा मंत्रालय है जिसकी डिमांड की गई है नीतीश कुमार की ओर से, ये अभी तक क्लियर नहीं है, लेकिन कयासों का दौर भी चल रहा है। पहले ये कहा जा रहा था, देखिए nda संसदीय दल का नेता चुन लिया गया है, मोदी को चुन लिया गया संसदीय दल का नेता, मोदी को nda ने अपना नेता चुन लिया है, यानी कि मोदी ही अब जाएंगे, वो सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे और जब उन्हें बुलाया जाएगा सरकार बनाने के लिए तो प्रधानमंत्री के तौर पर मोदी ही तीसरी बार शपथ लेंगे। तो nda संसदीय दल का नेता चुन लिया गया है नरेंद्र मोदी को। बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। आज nda की मीटिंग हुई प्रधानमंत्री मोदी के आवास पर, उसके बाद ये खबरें आ रही है। बहुत ही तेजी के साथ डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। पवन गौड़ हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं पीएम आवास के बाहर से ही। पवन, और क्या इंफॉर्मेशन आपके पास है? पवन, दोनों ही मसलों पर बताएं। एक तरफ कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार बहुत बड़ा पद उन्होंने डिमांड रखी है, बहुत बड़े पद की डिमांड रखी है। आखिर वो कौन सा पद है, कौन सा मंत्रालय है जिसकी डिमांड रखी गई है? पहले एक खबर आ रही थी कि जेडीयू और टीडीपी दोनों की ही निगाहें लोकसभा स्पीकर पोस्ट पर है। टीडीपी इससे पहले जब nda का हिस्सा थी और nda की सरकार थी, तब टीडीपी की ओर से एक लोकसभा स्पीकर रह चुका है पहले इतिहास में। क्या इस बार भी कुछ ऐसा होगा? क्या बीजेपी लोकसभा स्पीकर पद अपने घटक दलों में से किसी एक को देने के लिए तैयार होगी? यह बड़ा सवाल है। हालांकि नीतीश कुमार की ओर से कौन सा बहुत बड़ा पद रखा गया है डिमांड के तौर पर, यह क्लियर नहीं। राष्ट्रपति ने सात जून को शाम पांच बजे मिलने को बुलाया है।
बड़ी खबर, राष्ट्रपति ने सात जून को nda नेताओं को शाम पांच बजे मिलने को बुलाया है, यानी कि उसी वक्त राष्ट्रपति की ओर से बात रखी जा सकती है और सरकार बनाने के लिए न्योता दिया जा सकता है। सात जून को nda नेताओं को राष्ट्रपति ने बुलाया है, शाम पांच बजे राष्ट्रपति भवन में यह मुलाकात होगी। राष्ट्रपति ने शाम सात पांच बजे बुलाया, इससे पहले शाम में ही आ, माफ कीजिएगा, इससे पहले सात जून को ही सुबह ग्यारह बजे मीटिंग की बात हो रही थी, बीजेपी संसदीय दल की मीटिंग की बात हो रही थी, लेकिन इसी बीच तेजी से घटनाक्रम बढ़ता हुआ बदलता हुआ दिख रहा है। सात जून शाम पांच बजे अब राष्ट्रपति ने मिलने के लिए बुलाया है, तो राष्ट्रपति से मुलाकात होगी nda नेताओं की सात जून को शाम पांच बजे। और संसदीय दल के नेता के रूप में नरेंद्र मोदी को एक बार फिर चुन लिया गया है। इस तरह से मोदी सरकार थ्री पॉइंट ओ के गठन को लेकर आप कह सकते हैं कि यह कवायद शुरू हो चुकी है। पवन गौड़ हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। पवन, दो तीन बड़े बड़े सवाल है। पहला तो ये कि नीतीश कुमार की ओर से कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा पद मांग लिया गया है, वो कौन सा बड़ा पद है? कुछ कुछ सुगबुगाहट, कुछ खबर आप तक पहुंची हो। दूसरा, नरेंद्र मोदी को एक बार फिर से घटक दल का नेता चुन लिया गया है।
देखिए, अभी जो अब से थोड़ी देर पहले जो nda घटक दलों की जो बैठक हुई थी उसमें से दो तीन चीजें बहुत बड़ी निकलकर बाहर आ रही हैं। पहली बात तो ये कि सभी गठबंधन के दलों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम से बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा को अपना समर्थन पत्र सौंप दिया है।
जी।
दूसरी बात ये कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को nda गठबंधन का सर्वसम्मति से नेता चुन लिया गया है। और तीसरी बात ये कि अब जो सरकार गठन की जो प्रक्रिया होगी उसको लेकर बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह nda के घटक दलों के सहयोगियों के साथ बारी बारी से अपनी चर्चा करेंगे। जो निगोशिएशंस होंगे, चाहे वो जेडीयू की बात करें, टीडीपी की बात करें या चिराग पासवान की बात करें या आरएलडी की बात करें, किस पार्टी को कितने मंत्री पद दिए जाएंगे, उसमें कितने कैबिनेट पद होंगे, उसके अलावा कितने राज्य मंत्री के पद होंगे, किस पार्टी को और क्या क्या दिया जा सकता है, उन सब विषयों को लेकर अलग से ये तीन जो बड़े नेता है बीजेपी के, चाहे वो गृह मंत्री अमित शाह की बात करें, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की बात करें या या बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा की बात करें, अलग अलग दलों के साथ ये तीन जो नेता हैं वो बातचीत करेंगे, नेगोशिएशंस करेंगे। लेकिन एक बात तय है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सर्वसम्मति से nda के का घटक दलों का ने अपना नेता चुन लिया है। अब सात जून को सुबह ग्यारह बजे पहले बीजेपी संसदीय दल की बैठक होगी, उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सर्वसम्मति से अपना नेता चुना जाएगा। उसके बाद में तकरीबन दोपहर को दो बजे के आसपास nda के सभी सांसदों की संसदीय दल की बैठक होगी, उसमें nda शासित राज्यों के सभी मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री भी शामिल होंगे। उसके बाद में nda का सर्वसम्मति से उनको नेता चुना जाएगा और उस बैठक के बाद में सीधे तकरीबन पांच बजे से सात बजे के बीच का टाइम दिया गया है तमाम नेताओं को, वो राष्ट्रपति भवन जाएंगे और राष्ट्रपति भवन जाकर वहां अपना जो सरकार बनाने का दावा है उसको पेश किया जाएगा, अपना जो समर्थन पत्र है वो राष्ट्रपति को सौंपा जाएगा। और आठ तारीख की जो तारीख निकल कर आ रही है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से शपथ ग्रहण समारोह में शपथ शपथ लेंगे फिर से तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने की। तो ऐसे में अगर आज की बैठक की बात करें तो ये तीन बड़ी जो बातें हैं वो सामने निकल के आ रही हैं कि तीन बड़े नेताओं को जिम्मेदारी दी है गठबंधन के सहयोगियों से बातचीत करने के लिए, उनके साथ नेगोशिएशंस करने के लिए।
जी
प्रधानमंत्री को सर्वसम्मति से nda का नेता चुन लिया गया है और वहीं जो है सभी घटक दलों ने अपना समर्थन पत्र जो है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा को सौंप दिया है।
बिल्कुल, ये बड़ी खबर अपने दर्शकों को लगातार हम बता रहे हैं। पवन गौड़ सूत्रों के हवाले से nda की बैठक से जुड़ी हुई ये बहुत बड़ी जानकारी है। नीतीश ने सरकार में एक बड़ा पद मान लिया है, सरकार में बहुत बड़ा पद मांगा है। ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हम आपको दे रहे हैं। पवन गौड़ लगातार हमारे सहयोगी जुड़े हुए हैं। अब इसे कैसे देखा जाए पवन गौड़, क्योंकि इसकी सुगबुगाहट, इसका अंदेशा तो पहले से ही था, अब कुछ चीजें स्पष्ट होती हुई नजर आ रही हैं।
देखिए, जाहिर तौर पर जिस तरह से क्योंकि अब बीजेपी के पास अपना पूर्ण बहुमत नहीं है तो वो उनकी मजबूरी है गठबंधन के सहयोगियों के साथ सरकार चलाने की, तो इसमें नेगोशिएशंस थोड़ी सी हार्ड करनी पड़ेंगी, बार्गेनिंग जो होगी थोड़ी सी हार्ड करनी पड़ेगी। अब तक क्या था कि जो बीजेपी की शर्तों पर सारे गठबंधन के सहयोगी जो हैं वो गठबंधन में शामिल होते थे, उसी के हिसाब से उनको मंत्रिमंडल में सीट दी जाती थी, उनके हिसाब से उनको एकोमोडेट अलग अलग जगह पर किया जाता था। लेकिन अब यहाँ जो है गठबंधन के सहयोगियों में भी उनको पता है कि बिना सहयोगियों के बीजेपी सरकार नहीं बना सकती है, तो ऐसे में गठबंधन के सहयोगी भी जो हैं वो अपनी हार्ड बार्गेनिंग करेंगे, ज्यादा से ज्यादा कैबिनेट बर्थ मांगेंगे, ज्यादा से ज्यादा राज्यमंत्री के पद मांगे जाएंगे। इन सब बातों को लेकर चर्चा होगी, इन सब बातों को लेकर बहुत सारी जो नेगोशिएशंस है वो सामने आएंगे। तो ये काफी सारी चीजें जो हैं अब से कुछ।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, टी डी पी प्रमुख चंद्रबाबू नायडू, आजसू प्रमुख सुदेश महतो, आर एल डी के जयंत चौधरी समेत nda के सभी बड़े नेता शामिल हुए। बैठक में pm modi को nda का नेता चुना गया। वहीं राष्ट्रपति ने सात जून को सभी nda सांसदों को बुलाया है। तो बड़ी खबर यहां पर बता रहे हैं आपको, पीएम आवास पर nda की बैठक हुई है। मोदी सरकार के गठन से जुड़ी बड़ी खबर यहां पर हम आपको बता रहे हैं। और यहां पर बड़ी खबर, नीतीश कुमार को रेल मंत्रालय चाहिए, सूत्र इस बात की जानकारी दे रहे हैं। मोदी सरकार के गठन से जुड़ी बड़ी खबर, नीतीश कुमार ने तीन मंत्री पद मांगे हैं। सूत्र बता रहे हैं कि नीतीश कुमार को रेल मंत्रालय चाहिए। शिंदे गुट भी दो मंत्री पद मांग रहा है। बड़ी खबर यहां पर, तो नीतीश कुमार को रेल मंत्रालय चाहिए, बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। नीतीश ने तीन मंत्री पद मांगे हैं, ये इस वक्त की बड़ी खबर। nda के सहयोगी दलों के नेता वहां पर मौजूद रहे हैं। रेल मंत्रालय नीतीश कुमार ने मांगा है, ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। nda के सहयोगी दलों के नेता भी इस बैठक में मौजूद रहे हैं और नीतीश कुमार को रेल मंत्रालय चाहिए। मोदी सरकार के गठन से जुड़ी बड़ी खबर यहां पर हम आपको बता रहे हैं।
लगातार जो जानकारियां हमारे पास आ रही हैं उनको हम बता रहे हैं। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है, नीतीश कुमार ने तीन मंत्री पद मांगे हैं। तीन मंत्री पद नीतीश कुमार के द्वारा मांगे गए हैं। नीतीश कुमार को रेल मंत्रालय चाहिए। शिंदे गुट भी दो मंत्री पद मांग रहा है। यह बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर, नीतीश कुमार को रेल मंत्रालय चाहिए। सूत्र यहां पर इस बड़ी खबर को बता रहे हैं। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर हम बता रहे हैं। इस वक्त पीएम आवास पर nda की बैठक हुई है, जिसमें यहां पर चर्चा हुई है।